आगे बढ़ते हैं राइपूर से खबर जहां कॉंग्रिस संचार विभाग में बड़ा फेर बदल हुआ है। कॉंग्रिस ने पाँच विधायकों को प्रवक्ता बनाया है। सुशील आनंद को मुख्य प्रवक्ता बनाया गया। युवा कॉंग्रिस और नसुआ के सोशल मीडिया प्रभारी आर्पी सिंग को बनाया गया है। विधायक कुमर सिंग निशाद, विनोद चंद्राकर, देवेंदर यादव प्रवक्ता बन गया है। साथ ही शकुंतला साहू, रामकुमार यादव को भी प्रवक्ता नियुक्त किया गया। तो एक बड़ा फेर बदल कॉंग्रिस संचार विभाग में किया गया है, जिसमें पाँच विधायकों को प्रवक्ता बनाया गया और सुशील आनन्द को मुख्य प्रवक्ता बनाया गया है तो आपको पता दे युवा कॉंग्रेस और एनस युआई के सोशल मीडिया प्रभारी आर्की सिंग को बनाया गया है महीं कॉंग्रेस के पाँच विधायकों को प्रवक्ता नियुक्त किया गया है तो इस खबर पर हमारे साथ संवधाता मोहन तिवारी फोन लाइन पर जुड़ गया है मोहन आपसे जोना चाहेंगे एक बड़ा फेर बदल कॉंग्रेस संचार विभाग में पाँच विधायकों को प्रवक्ता बनाया गया है क्या जो अनकारी अब तक जो प्रवक्ता थे कॉंग्रेस के वो संगठन की और से नियुक्त थे सरकार की और से जो प्रवक्ता हैं वो मंत्रियों में से बनाये गये थे लेकिन कांग्रेस के प्रवक्ताओं में विधायकों को सामिल नहीं किया गया था और क्योंकि अब कांग्रेस जो है वो चुनावी मोड में जाना चाहती है अब क्योंकि जो बहस होती है उसमें सरकारी प्रक्ष का आना जरूरी होता है इसलिए कांग्रेस की प्रवक्ताओं के लिस्ट में इन विधायकों को भी जोड़ा गया है ये पांच विधायक हैं अलग अलग छेटर का प्रतनिधित्व करते हैं कांग्रेस ने खास तोर पर जातीगत समिकरन और भगोलिक समिकरन दोनों को ध्यान में रखते हुए इन प्रवक्ताओं के निउक्तिती है कोसिस ये है कि भाजपा क्योंकि अब अक्रामक हो गई है लगाता डिवेट और बाकी जगों पर उनके जो हमले हो रहे हैं उनका जवाब देने के लिए कांग्रेस की और से भी जो बड़े लोग हैं वो सामने आएं अब तक प्रवक्ताओं नहीं जिम्मेदारी समहली हुई थी संगठन की ओर से तो सव्त्यविधारी हो और विधायकों को यह मेजदारी दी जाए इस लिहाज से इन पांच प्रवक्ताओं की और निउक्तिती गई है जो पहले जो प्रवक्ता से उनकी अत्रिक्त काम करेंगे जी मुहण धनलिवाद आपका तमाम जानकारी के लिए तो बता दे कॉंग्रिस संचार प्रमुख शैलेश नितिन त्रिवेदी ने ये सुची जारी की है जिसमें पांच विधायकों को प्रवक्ता नियुक्त किया गया है बता दे कॉंग्रिस संचार व